सो हाय एवरीवन, फिर से एक नया वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आपके फ़ोन में जो डेली डाटा यूजर्स है वो बहुत ही ज़्यादा खर्च हो रहा है? आप इसी चीज़ को लेकर टेंशन में है तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिए, क्योंकि फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आप लोगों को एंड्रॉइड फ़ोन का दो ऐसी सेटिंग्स दिखाऊंगा जो सेटिंग्स करने के बाद आपके फ़ोन में जो डेली डाटा यूजर्स है वो बहुत ही कम हो जाएंगे। तो चलिए फटाफट से उन दोनों सेटिंग्स के बारे में जान लेते हैं। और उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आई मीन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और Bell Icon को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर।
तो पहला सेटिंग तो ये है दोस्तों, आप जिस टाइम यूट्यूब चलाते हो उस टाइम बहुत सारे वीडियोस ऑटोमेटिकली प्ले होने लगते हैं यूट्यूब पर। जिन वीडियो को आप देखना नहीं चाहते हो उन वीडियो भी प्ले होने लगती है, जिसकी वजह से फ़ोन में जो डाटा है वो खर्च होती रहती है। तो आपको पहले आपके फ़ोन में यूट्यूब पर जो ऑटो प्ले वीडियोस है उसको बंद करना होगा। तो यूट्यूब पर ऑटो प्ले वीडियोस को बंद करने के लिए आपको यहाँ पे मिलेगा लोगो, तो आपको टैप करना होगा इस पर और फिर आपको नीचे मिलेगा सेटिंग्स, तो आपको जाना होगा सेटिंग्स पर। और सेटिंग्स पर आप जैसे जाएंगे फिर आपको मिलेगा जनरल, तो आपको टैप करना होगा जनरल के ऊपर। और जनरल के ऊपर टैप करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा प्लेबैक इन फीड्स, तो आपको इसके ऊपर टैप करना है। और टैप करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे आपके फ़ोन में ऑलवेज ऑन या वाईफाई ओनली सिलेक्ट होगा, तो आपको ऑफ के ऊपर क्लिक करके ऑफ को सिलेक्ट करना है। और ऑफ को सिलेक्ट करने के बाद आप जिस टाइम यूट्यूब चलाओगे उस टाइम ब्राउज फीचर में कोई भी वीडियो ऑटोमेटिकली प्ले नहीं होगा। आप जब भी कोई भी वीडियो को प्ले करोगे उसके बाद ही वीडियो प्ले होगा, जिसके वजह से आपका जो डेली डाटा है वो खर्च कम होगा। तो ये है पहला सेटिंग। अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगा दूसरा सेटिंग क्या है। तो कभी-कभी क्या होता है, हम जब भी फ़ोन का डाटा ऑन करते हैं, ऑन करते ही बहुत सारी डाटा अपने आप काटने लग जाती है। तो इसका रीजन यही है दोस्तों कि आपके फ़ोन में जितना भी एप्लीकेशंस वगैरह है उन एप्लीकेशंस में से अगर किसी भी एप्लीकेशन पर जब भी कोई अपडेट आती है तो वो ऑटोमेटिकली अपडेट होने लगती है, जिसकी वजह से फ़ोन में जो डाटा है वो खर्च होती रहती है। तो अगर आप चाहते हो कि आपके फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली अपडेट ना हो तो इसके लिए आपको पहले एक सेटिंग करना होगा। तो सेटिंग करने के लिए आपके फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे आपका जीमेल आईडी का लोगो मिलेगा, तो आपको टैप करना होगा इस पर। और फिर आपको नीचे मिलेगा सेटिंग्स, तो आपको जाना होगा सेटिंग्स पर। और सेटिंग्स पर आप जैसे जाएंगे फिर आपको दूसरा ऑप्शन पे मिलेगा नेटवर्क प्रेफरेंसेस, तो आपको टैप करना है इस पर। और फिर आपको मिलेगा ऑटो अपडेट ऐप्स, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में यहाँ पर फर्स्ट या सेकंड ऑप्शन सिलेक्ट होगा, तो आपको नीचे मिलेगा डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करके इसको सिलेक्ट करना है।
और सिलेक्ट करने के बाद आपको डन कर देना है। तो आप जब भी डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स को सिलेक्ट करके डन करोगे उसके बाद आपके फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होगा। तो यही था एंड्रॉयड फ़ोन में डाटा यूजर्स को कम करने का दो सेटिंग्स। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद।